Nawazuddin Siddique अलग-अलग फिल्मों में अलग-अलग तरह के किरदार निभाने के लिए जाने जाते हैं। अब उनकी फिल्म आ रही है हीरोपंती टू। फिल्म का नाम हीरोपंती है, लेकिन इस फिल्म में वो एक विलन के किरदार में नजर आ रहे हैं और उस किरदार का नाम लैला है। इस पर हम सबसे पहला सवाल करेंगे। एक अ, साइबर क्रिमिनल बने हैं आप और एक बहुत ही अलग अंदाज में अ, नजर आ रहे हैं। आपका रूप रंग भी बहुत अलग है, लेकिन किरदार का नाम लैला है। एक फेमिनाइन टच दिया गया है इस किरदार को, एक विलन को।
हाँ, जैसे नाम से ही जाहिर हो रहा है कि भाई लैला नाम एक बंदे का कैसे हो सकता है। तो अब अहमद भाई ने नाम लैला रखा और उस लैला को जस्टिफाई करने के लिए काफ़ी कुछ करना पड़ा। थोड़ा सा फेमिनिन टच भी डालना पड़ा, थोड़ा सा मैजिशियन भी है ये, और एक मैजिशियन है तो एक प्रेजेंटेशन स्टेज पे करके करता है अपने जादू का ये, तो वो भी रखना पड़ा। तो बहुत सारी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ा इस नाम को जस्टिस, जस्टिफाई करने के लिए।
जब पहली बार अ, फिल्म के निर्देशक अहमद खान ने आपको बताया कि आपका जो किरदार है मैजिशियन का तो है ही, क्राइम, अ, साइबर अ, क्रिमिनल का तो है ही, लेकिन इस किरदार का नाम जो है लैला है, तो आपका रिएक्शन था क्या था? मैं वो जानना चाहूँगा, वो रिएक्शन क्या था? और जब उन्होंने बताया कि नेल पेंट भी लगाना होगा और लड़कियों वाली हरकतें भी करनी होंगी, तो आपका रिएक्शन क्या था?
आई थिंक एक्टर के लिए इससे और इंटरेस्टिंग बात क्या हो सकती है, क्योंकि नाम में ही अगर ड्रामा है तो डेफिनेटली उसको करने में बड़ा मज़ा आएगा, उसमें करने में भी ड्रामा होगा, क्रिएट होगा। तो मुझे नाम से ही हो गया था कुछ, कुछ ना कुछ तो दाल में ज़रूर काला है, है ना। तो फिर फाइनली जब धीरे धीरे अहमद भाई के साथ बैठ के बातें बातें हुई, किस तरीके से उसको क्रिएट करना है, किस तरीके से कैरेक्ट, कैरेक्ट, कैरेक्टरिस्टिक्स इकट्ठे करनी है, उसकी आदतें कैसी होनी चाहिए, क्या इस पर डिस्कशन हुआ।
हम्म। हम्म।
और फाइनली जो है वो एक लैला के कैरेक्टर में पदार्पण किया।
तो, अ, इस तरह का एक फेमिनाइन टच वाला जो विलन है लैला, अ, उस, उसे निभाना काफ़ी मुश्किल था, उसके जो कैरेक्टरिस्टिक है उसको पकड़ना काफ़ी मुश्किल था, या आपने बहुत आसानी से, अ, इस किरदार को निभा लिया?
नहीं, कोई भी चीज़ आसानी तो भले ही कमर्शियल फिल्म है, लेकिन आसान, आसानी से नहीं होता कैरेक्टर, थोड़ा सा तो ख्याल रखना ही पड़ता है कि किस हद तक जाना है, कहाँ तक अपने आप को रोकना है, ये सारी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। आसान तो नहीं था क्योंकि आ, क्या था कि उस इस कैरेक्टर को करते करते क्या होता, मेरे अंदर भी थोड़ा सा हल्का से ऐसे ऐसे आना शुरू हो गया था।
अच्छा।
<laughs> तो मुझे लोग बोलने भी लगे थे, क्या है ये, क्या तू बैठा कैसे है? थोड़ा बैठता भी था तो बिल्कुल ऐसे करके बैठता था मैं, तो आ गया था वो थोड़ा सा। बट फाइनली जो है वो तो, क्योंकि दूसरा फिल्म का कैरेक्टर करना होता तो उसको छोड़ना पड़ता है, ये हुआ था।
तो आपकी बातों से मैं समझ सकता हूँ कि लैला के किरदार को आपने कितना एंजॉय किया सेट पर, अ, और क्या कमेंट्स मिले जब इसका ट्रेलर आया और आपका जो ये अंदाज लोगों ने देखा लैला वाला, तो क्या कमेंट्स मिले इस किरदार को, अ, आपको क्या कॉम्प्लीमेंट्स मिले, अ, आप बताएंगे?
कॉम्प्लीमेंट्स तो बहुत अच्छे अच्छे मिले किरदार के बारे में, क्या पे क्या कर रहे हो, ये क्या हो गया, गायतोंडे को क्या हो गया, ये क्या?
इस तरह की चीज़ें सुनने को मिल रही थी। बट फाइनली
हाँ, हरकतें गायतोंडे वाली हैं एक विलन के तौर पर।
गायतोंडे वाला है भी, हाँ, बट जो हरकतें हैं वो अंदाज़ बयां कुछ और है।
अंदाज। जी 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 जी। अ, आप हर तरह के किरदार निभाते आए हैं हिंदी सिनेमा में, आपने बहुत संजीदा किस्म के किरदार किए हैं, कॉमेडी की है आपने कुछ फिल्मों में। हमने रमन राघव 2.0 में आपका एकदम भयानक अंदाज देखा, गैंग्स ऑफ वसेपुर में आप बेतहाशा गोलियां चलाते हुए भी आपको देखा। किस तरह के किरदार निभाने में आपको सबसे मज़ा आता है, किस तरह के किरदारों को आप सबसे ज़्यादा एंजॉय करते हैं?
मैंने, मेरे दिमाग में कोई पर्टिकुलर वो नहीं है कि सेट नहीं है कि भाई मुझे इस तरह के किरदार निभाने में मज़ा आता है। वक्त वक्त पे जो है मैं ख़ुद से डिसाइड कर लेता हूँ कि अभी अच्छा ये चार पांच लव स्टोरीज़ हो गई, अब थोड़ा सा वियर्ड कैरेक्टर करूँगा मैं, तो वो कर लेता हूँ। फिर उसके बाद थोड़ा सा लगता है कि सॉफ्ट सा कोई कैरेक्टर करना है तो फोटोग्राफ टाइप की फ़िल्म या इस तरह की लंच बॉक्स टाइप की फ़िल्म कर लेता हूँ। तो कोई एक दिमाग में नहीं है कोई भी एक चीज़ कि पर्टिकुलर मुझे ऐसा ही करते रहना है या हीरो हूँ तो हीरो ही बने रहूँगा, नहीं, मैं, मेरा बिल्कुल भी दिमाग में नहीं है, क्योंकि आ, मुझे जो लाइफ मिली है मैं उसमें बहुत सारे कैरेक्टर जीना चाहता हूँ। मैं बहुत डिमांडिंग हूँ अपने आप से कि एक लाइफ में बहुत सारी ज़िंदगियाँ, एक बहुत सारी लाइफ जीना चाहता हूँ।
हम्म, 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 अम, अम, इससे पहले भी आपने टाइगर श्रॉफ के साथ मुन्ना माइकल में काम किया था, उसमें भी एक विलन वाला अंदाज आपका नज़र आया था और बहुत अलग तरह का किरदार निभाया था। एक बार फिर से टाइगर श्रॉफ के साथ आप काम कर रहे हैं, पूरी तरह से एक्शन फिल्म है और आपने भी इस फिल्म में एक्शन किया है। आ, क्या कुछ कहेंगे टाइगर के साथ एक बार फिर से काम करने को लेकर, एक बतौर को स्टार टाइगर को क्या के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
बहुत ही इजी गोइंग एक्टर हैं टाइगर, बहुत मज़ा आता है उनके साथ। आ, हमने तो क्योंकि हमारा दूसरा एसोसिएशन है आपस में, आ, उनकी अपनी एक ख़ास बात है, लाइक एक्शन और डांस में तो खैर मास्टर हैं वो, आ, लेकिन जब काम करते हैं तो हमें कभी भी आ, ऐसा महसूस ही नहीं होता कि हम दूसरा काम कर रहे हैं।
हम्म,
वो तो इतनी केमिस्ट्री ऐसी है, एसोसिएशन ऐसा है, एक लाइक जो मेरा कैरेक्टर है वो स्पेशली इस फिल्म में जो कैरेक्टर है मैं उनको निहारता हूँ हमेशा ऐसे करके, You know, तो एक प्यार है उस कैरेक्टर को भी इनसे प्यार है और मुझे भी प्यार है, क्योंकि टाइगर के साथ दूसरा एसोसिएशन है।
हम्म, हम्म। हाँ।
तो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मज़ेदार एक्सपीरियंस रहता है टाइगर के साथ।
माहौल बहुत हल्का फुल्का रहता है सेट।
हल्का फुल्का रहता है। हाँ,
मुन्ना माइकल में हमने देखा था कि टाइगर श्रॉफ ने आपको डांस भी करवाया था उस फिल्म में, ऐसा कुछ है इसमें देखने को मिलेगा कि आप डांस वांस कर रहे हैं टाइगर के साथ? एक्शन तो हमें करते हुए नजर आ ही रहे हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं, इसमें नहीं है। वो तो उसमें किया था जो मैं कर नहीं पाया था डांस उसमें, मैं मुन्ना माइकल में, बट इसमें ऐसा कुछ ऐसा कुछ नहीं है।
आपने शाहरुख खान के साथ भी काम किया है, आमिर खान के साथ भी काम किया है, सलमान खान के साथ भी काम किया है, वरुण धवन के साथ भी काम किया है और टाइगर श्रॉफ के साथ भी काम कर रहे हैं। आप ओल्डर जनरेशन में देखा जाए, फिफ्टीज़ के जो फिफ्टीज़ में है जो एक्टर, उनके साथ भी काम कर रहे हैं, जो थर्टीज़ में है, ट्वेंटीज़ में, उनके साथ भी काम कर रहे हैं। क्या कुछ कहना चाहेंगे आज की यंग जनरेशन के बारे में, चाहे वो रणवीर सिंह हो, रणबीर कपूर हो, वरुण धवन हो, टाइगर श्रॉफ हो, कितना जनरेशनल चेंज देखते हैं बतौर एक्टर पहले के और आज के एक्टर्स में, और आज के एक्टर्स के साथ काम करने को लेकर कितने उत्सुक रहते हैं आप?
आज के एक्टर्स के साथ, क्योंकि बहुत ही आज की डेट में अगर देखा जाए तो जो एक्टर बहुत रियलिस्टिक हैं, रियलिस्टिक इन द सेंस उनका जो आ, आ, का अप्रोच है जो उनकी इन द सेंस नहीं, परफॉर्मेंस से कोई रिलेट रिलेटेड नहीं है ये चीज़ कि बहुत ही लाइक नॉर्मल है, है ना, इंफॉर्मेशन बहुत है आज के एक्टर्स के पास, लेकिन उस वक्त के एक्टर के पास जो लाइक पैशन और बहुत लाइक पेशेंस ये बहुत होता होता है।
अप्रोच। हम्म।
मैंने मैंने ये मैं मेरा जो एक्सपीरियंस है,
हम्म
आज के एक्टर में थोड़ा सा जल्दबाजी है, इतना फ़र्क है बस।
हम्म
सारी चीज़ें बहुत जल्दी अचीव करना चाहते हैं, वो अच्छी बात भी है, इट्स गुड.
पहले के एक्टर्स में काफ़ी ठहराव होता था, धैर्य होता था, पेशेंस होता था और धीरे धीरे करके वो सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ते।
हाँ, ये बात बिल्कुल सही, आप ही बोल रहे हैं मेरी बात तो बहुत अच्छी बात है।
नहीं, मैं देख रहा था कि आप शब्द के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, तो मैंने आपकी भावनाओं को समझा। अच्छा, और क्या कुछ खास हमें इस हीरोपंती में देखने को मिलेगा? बतौर एक्टर तो हम देख ही रहे हैं कि इस तरह का किरदार आप निभा रहे हैं, क्या कुछ और खास देखने को मिलेगा?
एक्शन है, बहुत अच्छा एक्शन है, बहुत ही मतलब मेहनत किया गया इस जो एक्शन है बहुत ही लार्ज इन लाइफ, और उतनी मेहनत भी की गई, उतना टाइम भी लगा उसका एक्शन को, एक्शन के सीन क्रिएट करने में, वो है।
हम्म। आप संजीदा किस्म की भी काफ़ी फिल्में करते हैं, कमर्शियल फिल्में भी काफ़ी करते हैं, लगातार कर रहे हैं आप। किस तरह से बैलेंस बनाना पसंद करते हैं एक संजीदा किस्म की फिल्में जो आपके टाइप की फिल्में होती हैं, जिसमें इंटेलेक्चुअलिज्म काफ़ी होता है, मंटो मंटो हो या तमाम फिल्में, हरामखोर एक फिल्म थी बहुत मुझे पसंद आई थी वो भी, और जो कमर्शियल फिल्में होती है, आउटराइट जो कमर्शियल फिल्में होती है, किस तरह से बैलेंस बनाते हैं?
देखिए, मैं जैसे आप बोल रहे हैं कि एक इंटेंस टाइप की, मैं तो अभी लाइक जितनी भी फ़िल्में हैं मेरी अब आने वाली, वो बहुत ही लव स्टोरी है, रोमांस रोमांस वाली फ़िल्में हैं, बहुत ही हल्की फुल्की फ़िल्में हैं, लेकिन बहुत ही मज़ेदार फ़िल्में होंगी वो। बैलेंस का क्या है कि बैलेंस का, क्योंकि मैंने ख़ुद से, ख़ुद की हमारी ट्रेनिंग ऐसी है, जब जहाँ पे हम अगर एक तरफ शेक्सपियर का प्ले कर रहे हैं तो दूसरी तरफ लाइक संस्कृत प्ले प्ले कर रहे हैं, कोई फोक प्ले कर रहे हैं, तो ये होता था। अगर शाम को वो प्ले कर रहे हैं तो दिन में मोलियर का प्ले कर रहे हैं, कॉमेडी प्ले कर रहे हैं, तो इस तरह की ट्रेनिंग है, थिएटर की ट्रेनिंग है हमारी।
हम्म, हम्म,
तो यहाँ आके जब मैं करता हूँ तो मुझे कुछ नया, कुछ ऐसा नहीं होता कि अरे मैंने क्या कर दी कर दिया। लाइक फॉर एग्जांपल जब मैं हीरोपंती कर रहा था, एट द सेम टाइम मैं नो लैंड्समैन भी कर रहा था, जो बहुत ही आर्टिस्टिक फिल्म है, जो फेस्टिवल में जा रही है, जिसको अवार्ड भी मिल रहे हैं।
हम्म। अंतर्राष्ट्रीय किस्म की लेवल की फ़िल्म है।
हाँ, ये ये इसके बीच के शेड्यूल में मैंने वो फिल्म भी की।
हम्म,
तो इस तरह का वो रहता है, इतना ज़्यादा कोई इसलिए नहीं क्योंकि वो उस उस तरह की प्रैक्टिस से आए हैं, आ, आया हूँ मैं।
हम्म। तो आपके मन में कोई बाउंड्री नहीं है, कोई हद नहीं है कि मुझे ये सिनेमा करना है या वो सिनेमा नहीं करना है। आप ओपन माइंडेड हैं कि मुझे सब तरह का सिनेमा करना है।
तो सब तरह का उससे मेरा एक्टर ही वो होगा, एक्सपैंड होगा। मेरा इनर जो है, मेरा जो प्रोसेस है, वो उसी वो वो, वो शार्प होगी मेरी जो प्रोसेस, मेरे काम करने की जो प्रोसेस है, उसको अगर मैं चैलेंज करूँगा, है ना, तो मुझे ही नॉलेज होगी उससे।
आप आपकी चार फ़िल्में रिलीज़ होने को हैं, टीकू वेट टीकू वेट शेरू, कृति सेनन की बहन नूपुर सेनन के साथ भी एक फ़िल्म आ रही है, नूरानी चेहरा, नो नो लैंड्स मैन भी आ रही है। इन तमाम फ़िल्में, आने वाली फ़िल्मों के बारे में आप क्या कुछ बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
मोस्टली जो फ़िल्में हैं वो सारी लव स्टोरीज़ हैं, और जो नॉन लैंड्समैन है वो स्पेशली वो बहुत बहुत ही आर्टिस्टिक फिल्म है, लेकिन जब जब हम आर्टिस्टिक फिल्म की बात करें तो हमें लगता है कि स्लो फिल्म होगी, वो बहुत फास्ट पेस की पिक्चर है।
हम्म,
और आई होप कि वो वो लोग जितना ज़्यादा देखेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग मूवी है वो और बहुत हिला देने वाली मूवी है वो।
हम्म।
अगर अगर आई होप कि वो जल्दी,
कब रिलीज़ होने वाली कुछ बताएँ?
नहीं अभी कुछ पता नहीं मुझे कब रिलीज़ होगी, बट बहुत जल्दी वो आएगी वो फिल्म।
हम्म, हम चाहेंगे कि जाते जाते लैला के अंदाज में एक डायलॉग अगर आप हमारे दर्शकों को सुनाना चाहें, वो कौन सा डायलॉग होगा? और जो हंसी है आपकी वो बहुत ही अलग है हंसी इस फिल्म में, कुछ अगर एक डायलॉग अगर आप उस अंदाज में बोलना चाहें लैला के।
एक प्रोमो में डायलॉग आ रहा है अभी तो वही बोल देता हूँ क्योंकि उसके अलावा बोल नहीं सकता मैं, maybe I don't know, I am maybe I am not allowed, but हाँ एक वो है कि फटी फटने से पहले फटने वाले की ना फटे तो फिर क्या फतेह है? क्या फटने से पहले फटने वाले की ना फटे तो फिर क्या फतेह? अरे वाह, <laughs> ऐसे टाइप है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। और जैसे कि फिल्म में आपकी हंसी है, निजी ज़िंदगी में भी आपकी ये हंसी बरकरार रहे और तमाम तरह की फिल्में करके दुनिया भर के लोगों का आप मनोरंजन यूं ही करते रहें। हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं हीरोपंती 2 के लिए।
धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ Nawazuddin siddique, जिन्होंने अपनी फिल्म हीरोपंती 2 के किरदार की खासियतों के अलावा भी बहुत सारी बातें हमारे साथ साझा की। कैमरामैन रवि पांचाल के साथ रवि जैन, ABP news, Mumbai.
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.